स्टुडेंट आप सभी लोगों के अपने यूटूब चैनल राठोर एजुकेशन पॉइंट में बहुत-बहुत स्वागत है आज हम लोग बाइलोजी के नेक्स्ट क्लास यानि हम लोगों ने इसके पिछले वाले क्लास में 45 अब्जेक्टिब कोशन को कर लिया था उसके याद रखेगा मैंने पहले भी बता दिया है प्यारे भाई ओ अड़ाई सो अब्जेक्टिब या 200 अब्जेक्टिब मैं बाइलोजी का करवाऊंगा आपके परिक्षा के लिए और आपके परिक्षा में हमारे 200-200 अब्जेक्टिब कोशन से ही प्रश्न पूछे जाएंगे और बाईलोजी से आपके परिक्षा में 7-8 नम्बर का कोशन पूछा जाता है 7-8 मारक्स के लिए हम लोगों को कम से कम अड़ाई सो अब्जेक्टिब कोशन तो याद करना ही होगा भाई तो सभी लोग अच्छे से याद कर लेजे अभी हम लोग 45 की हैं अभी 46 से आगे ये तभी मिलेगा जब नोट्स खरीदेंगे ठीक है बाबू तो सभी लोग नोट्स खरीद लीजिए महा धमाका ओफर चल रहा है महा धमाका ओफर अभी चल रही है आपकी सफलता हमारी पैचान है धुआ धूणा उड़ा धूआ धूआ उड़ा दो एकदम इस वर्स समझ अधूआ धूआ हो जाए ना एकदम सेलेक्शन की 100% गरांटी है बाईयो मात्र 99 रुपया में आपकी सलेक्शन हो जाएगी इस वर्स मात्र 99 रुपय में आपको सभी विसए औल सब्जेक्ट पारा मेडिकल के औलस अब्रुक्ट आपको मिलेंगे इसमें आपका कोचन भी रहेगा सभी विशय से 1500 objective कोचन मैंने टिकोट किया है all subject से 1500 और याद रखिएगा theory भी है साथ में theory भी दिया गया है तो देर मत करिये notes खरीदने के लिए whatsapp करना है यहाँ पर देख सकते हो whatsapp नमबर दिया हुआ है 9570642512 इस पर whatsapp करके आपको notes खरीद लेना है ठीक है देर करने वाले को कुछ नहीं मिलती याद रखिएगा देर करने वाले को कुछ नहीं मिलती मिलती उनी है तमन्नाओं के सहर जो notes खरीदते है राठोर education point से पढ़ाई करते हैं राठोर education point से और अपनी सफलता की जंडा गारते हैं para medical में तो बिलकुल मेरे प्यारे student अगर आपको भी para medical में अपना जंडा गळवाना आए तो हमारा notes खरीदवाना है दिखवाना आए यानि सब को selection करवाना है तो चलिए आगे बढ़ जाते हैं अब हम लोग चलिए 45 हो चुका था 46 से है निमल लिखित में से वरगी की कापपितामा कहा जाता है बताईए सहीजबाब क्या होगा सहीजबाब औसन भी होगा लिनियस चलिए 47 है सुष्मजीव मिलते हैं सुष्मजीव मिलते हैं सहीजबाब औसन डी होगा इन्वे सभी सुस्म जीव मिलते हैं रेतली मिट्टी में लवन युक्त पानी में दल दल भूमी में चलिए 48 नंबर प्रश्ण है विसानू व्रिधी करता है जिवित कोशिकाव में साबूदाना किस से बनाया जाता है सही जबाब हो जाएगा पोमो लौजी पोमोलोजी चले 51 है दधी नामा पधती के पड़ती पालक है सही जबाव अपसंसी हो जाएगा लीनियस जितना भी करवा रहे न एकदम समझे मोश्ट भी बी आई वाइरल परशन है वाइरल यह एकदम फिक्स रख लिजे अड़ाई सो अब्जक्टिव कोचन ऐसे नहीं बोल सोचलो बाबु सोचलो आपसे कोई पैसा नहीं लेते एक रुपया भी लेते हैं यूटूपे पड़ने का नहीं लेते भाई हमारा चैनल अभी मोनेटाइज भी नहीं है एक रुपया नहीं मिलता हमको फिर भी बस आप लोगों का प्यार सपोर्ट है इसलिए हम पड़ाते हमारा सोच है सबका सलेक्षन इस वर्ष गरांटी वाला देना है चलिए 52 नंबर प्रश्ण है बताइएगा जीवानु की खोज सर्वपर्थम किष्णे की हाँ बाई मेरा बहुचारा चैनल है क्या नाम हुआ हाँ दीपक कुमार हाँ एक चैनल है मुनेटाइज वहां से सर्वपर्थम किसने की चलिए सही जबाब है लीवेन हौकने चलिए आगे बढ़ते 53 53 नंबर प्रश्ण 53 है जीन पौधे पर बीज बनते हैं समझिएगा जीन पौधे पर बीज बनते हैं किन्तु पुष्प नहीं लगते क्या कहलाती है सही जबाब है और संडी आनाव रि प्रिती क्या होती है बाबू सही जबाब है छड़ रूपी छड़ रूपी चलिए 55 नंबर प्रश्ण है जो जीबानू समझिएगा जो जीबानू आकार में सबसे छोटे होते हैं क्या कहलाते हैं इसका PDF नहीं देंगे बाई बिल्कुल फ्री में नहीं देंगे इसका PDF आप कहलाते हैं सही जबाब है ओफसन भी बी गोलानू जो लानू चलिए रेक्ष्ट प्रश्ण है 56 निमनलिखित में से कौन सा रोग बैक्टेरिया से होता है 56 का सही जबाब आप्सन भी ता पेदिक ता पेदिक चलिए 57 नंबर प्रश्ण है मानव की आंत में पाय जाने वाला जिवानु है सही जबाब ऑफ्षन ए हो जाएगा हमारा याद रखेगा एस रस्या कोलाई चलिए 58 नमबर प्रश्ण है एंटी बायोटिक्स अधिकांस्ताय पाय जाते हैं बताईए सही जबाब हो जाएगा ऑफ्षन डी जिवानुओं में जिवानुओं में चलिए 59 नमबर प्रश्ण है मारा निमनलिखित में से कौनसा रोग जिवानुओं के कारण होता है निमनलिखित में से कौनसा रोग जिवानुओं के कारण होता है निमनलिखित में कौनसा रोग जिवानुओं के कारण होता है बाबू है जा ठीक है बहुत इंपोर्टेंट प्रश्ण है बा अभी तो असली तुफान बाकी है अभी तोजली है अभी पूरा पूरा गरांटी वाला सेलेक्षन बाकी है इसलिह तो कहते हैं कि पूरा भीहार में बाकी है इसलिए कहते हैं कि ख luxury 49 उ lige कंवाल नोट्स को है कि पूरा बढ़ते रहे जै हिंद जै भारत वंदे मात्रम